कि यह आपका सिक्स पार्ट है इस पेपर में आपकी फाइप मिनूट थी जो हम पिछले लेक्चर्स में कवर्च कर चुके हैं और इस लेक्चर्स में हम एसाइन्मेंट्स की बात करेंगे इस फाइपका सब्जेक्ट है बाइक में सब्जेक्ट है बाइक में सब्जेक्ट और पी फडीड़ेटी लेक्चर शेलीच आप लोगों ने पढ़ा बाइक 20 द्री बायो मालिकूल्स वायुद बायो नेजजेटिक्स उनिट फॉन में एक एक ट्यू उपके और स्सेक्टंड 1. Biochemistry carboidrate metabolism. 3. Biochemistry lipid amino acid metabolism. 4. Biochemistry Nucleic Acid metabolism and genetic information transfer. 5. Biochemistry enzyme or Biochemistry BP-203T BPharma Question Papers. यहाँ पे हर unit के half unit का एक assignments, seasonal assignments paper मैं यहाँ पे दे रहा हूँ जिसको solve करके आप लोग अच्छी तरह से exam की तैयारी कर सकते हो We have studied various lectures of AK2 by chemistry BP2030 as shown in previous abo In this presentation, two assignments for each half unit and a question paper of final semester examination are given Solve this assignment for better performance in your seasonal and semester examination यह अपका unit 1 का half unit का test paper 1 है जो अपकी total max 20 का रखा गया है और time duration आपकी 50 minutes का है इसमें section A में आपके 6 question दिए गए 6 में इसे 5 का आपको करने Section B में 5 questions दिए गए इसमें 5 करने Section C में आपके 2 questions दिए इसमें से 1 करना है अब सारे questions solve कर सकते हो और अच्छा presentation बना सकते हो इससे आपको exams में, इनको solve करने में और लिखने में आसानी रहें विडाउट प्रेक्टिस जो है अम बेटर तो ही किसी एक जाम्स में नहीं लिख सकते इसले प्रेक्टिस इस मोर इंपोर्टेंट्स यह आपका फैस्ट उनिट का सेकंड ट्वेस्ट है जो अनर्जेटिक्स बाइयो इनर्जेटिक्स पार्टे इसमें कुश्टन्स लिए गए पैटरन सेम है जैसा कि फ़ास्ट टेस्ट में था यह आपका थर्ड टेस्ट यूनिट टूस के पहले हाँ पार्ट से लिए गया गया है जिसमें ग्लाइकोलिसिस, क्रेप साइकिल्स, ग्लाइकोलिसिस, ग्लीकोणोजनेसिस को कवर किया गया है, HMPCNP कवर किया गया है इस उनिट्स में आपका यूनिट 2 का सेकंड टेस्ट है, जिसमें इलेक्टाउन टांसपोर साइकिल, FMN, FAD, बायलोजिकल एंजाइम, बायलोजिकल ऑक्सडेशन, फास्पोर रिलेशन, इस एक्टाटापिक्स कवर किया गया है फिप टेस्ट आपका यूनिट 3 से लिया गया है, यूनिट 3 की पहले हाफ यूनिट यहाँ पर कवर की गई है, जैसे आपका कीटोन बाडी है, कोलेस्टरॉल्स है, विटामिन दी है, कीटो एस्टोसिस है, बीटॉक्स देशन आप सच्चुएट फैटी असीड है, डिनॉस सिंथिसा, फैटी असीड है, अबेस्टी है, एस्टोस्क्लोरेसिस जैसे टॉपिक्स कवर की किये गए है, आपका जो शिक्स टेस्ट है, यूनिट 3 का सेकंड टेस्ट है, जिसमें आपके बहुत से अमिनो एस्टीट की मेटाबोलिजम और सिंथिस की बात की गई है, जैसे इसमें आपका केटाबोलिजम आप यूरिया साइकिल, केटाबोलिजम आप हीम, बायो सिंथिस आप डोपामीन, और डिसॉर्डर लाइक फिनाइल किटोनूरिया, अलकिप्टोनूरिया, हाइपर बिल्रोपिमिया, एसेक्टर टापिक्स कवर किये गए है, इसमें, आपका यूरिसेट है, हाफ का हाफ पार्ट का टेस्ट है, फस्त टेस्ट जिसमें आपका काटाबोलिजम आप यूरिन नुकLEchoटाइट पा इसमीया, अधनिनुकLEटाइट अनुकLE टोटाइट किया है, अरे सब्सक्टर टक्ट्स कर बrive अए है unit 5 के second half unit का है जिसमें DNA और RNA का structures, DNA replications, protein synthesis, transcription reactions, various type RNA functions of DNA और RNA, genetic codon, genetic codes का course रखा गया है. नाइन टेस्ट unit 5 के first half से है, that is cover enzyme inhibition, enzyme kinetic using matchless plot and line wave work plots and important enzymes, high restrictions enzymes cover किये गए है. आपका जो 10 टेस्ट, next half unit का है, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे लास्ट में एक के ट्यूब बाद एक सिस्टिमेटिक तरीकी से सॉल करें और इनको रिमेंबर सकते हैं, एक यहाँ पे लास्ट में एक ट्यूब बायो कमिस्ट्री बीपी 2030 का प्रीविएस एयर कॉस्चिन्स पेपर दिखाया गया है, जिसमें आपका एक पेज का यह पेपर है, पेपर आइडी इस की थी 150208 और आपका सब कोट दिया गया है, बीपी 2030 आपको जब एक्जाम देते हैं, आपको रोल लंबर की लग करना होता है, बीफार्मा समिस्टर 2 थेओरिक जाम निशन 2017-18 का है यह पेपर और टाइमिंग आपके जो पेपर की है, थी आवर्स होती है, और आपके टोटल मार्क 75 मार्क का होता है, इसके सेक्शन ए में आपके 10 कोश्चन दिये गहें, जिसमें कोई चूट नहीं है, सारे कोश्चन आपको अहल करने होते हैं, और एक इच कोश्चन 2 मार्क का होता है, एक टोटल कोश्चन 10 इन्टी 2 is equal to 20 मार्क का हो जाता है, रपको सेक्शन B में आपके three कोश्चन दिये गहे हैं, और थी में से आपको two कोश्चन आटेम्ट करने होते हैं, और each question होद एवा टेन मार्कств, तो B section इन्टी मार्क का होता है, सेक्शन C में आपके six कोश्चन दिये गए हैं 6 में से आपको 5 करने होते हैं और each question है वा 7 marks का होता है total marks is 35 therefore जो आपका main exam paper हो 75 marks का होता है और जो आपके 25 marks हैं वो आपके seasonal exam से cover के जाते हैं seasonal exams में आपके जो 10 marks होते हैं attendance के लिए होते हैं और other activities के performance से लिए जाते हैं और दूसरी तब आपके जो 15 marks हैं वो सेशनल exam में जो आप performance करते हो इसके marks होते हैं total total 100 marks का यह papers होता है और इससे को 8 credits आपको obtains होते हैं तो अपने biochemistry का एक complete review यहाँ पे देखा और यहाँ पर कई topics बहुत ही जो लिए गए हैं बहुत short में लिए गए हैं आप चाहें तो उनको details में बहुत अच्छे topics available हैं books में या YouTube में details में दिए गए हैं दूसरे channels को subscribe देख सकते हैं और subscribe the channel for new videos presentations revise the all unit and solve question paper for better preparation of biochemistry आप अगर चाहते हैं तो जो यह आपका 5 presentation है इनका short notes एक PDF file research gate पे हमारी हमारे जो पेच है उस पे दिया गया है जिसका नाम AKTU biochemistry BP2030 notes है और इसका link आपका DOI यह यहां पे दिया गया है इस link पे जा करके DOI search करके आप वहां से download कर सकते हैं thank you for watching the videos होज स्कते हैं